तो हाइट को जल्दी से जल्दी इंक्रीज करने के लिए इस वीडियो है, देयान से पुरह देखो जौह हैं प्यारे साथियो तो आपी एप में जाने के लिए आपको एक्साओ पस्वर्टी से एक्सातो सेंटीमीटर हाइट चीहें जोड़ी से पैर ऌप की नहीं तो तो एक साथी कमेट दिया कि उसका सेंटिमीटर कँ 144 संटिमीटर है तो हाइड को जोड़ी से जोड़ी इंक्रेज़ करने के लिए इस वीडिए हैंसे पूरा देखो और बैप को करने के लिए आप अपने ग्राउंड पाश जल्दी से जल्दी चली जाहे और अपने एक्साइज के साथ कुछ इस तरह से चार एक्साइज करना पर बगा हाइड को जल्दी आप एक माईने के अंदर इंक्रीज कर सकते ब्यक्रिकाश चाहिए तो 167 सिंटिमेटर हाइट आपका नहीं है तो इस वीडियो आपके लिए है जारूर एक्सरसाइज को फुलो करो ठीक है तो हाइट को इंक्रीज करने के लिए आपको तीन टिप्स को डेली फुलो करना पड़ेगा और एक डाइट प्लें पहले सुन लो आपको सोस्ता दम में मिल जा चाना और किसमेज उसको भीगेकार खाओ आपने मॉर्णिंग टाइम आप ग्राउंड के आने के समय आपका बहुत ही प्रोटीन सरुन में पड़ेगा आपका हीट इंक्रीज करने में मंदात होगी तो यह पुलाप देख रहे हैं अपने ग्राउंड पाजरूर एक कि इस तारी के से करें वीडियो को पुरा देखो पुलाप के समय में आ गया पहले करेंगे नर्मल पुलाप इस तारह से जांपिंग कर लो आपका जांपिंग लाफिंग दोड़ी है ठीक है तो आप जांपिंग जैस कर सकते पहले नहीं है तो नर्मल करें इस तारह से आपन कोई भी गाल्स कंडिडेट है वीडियो अभी देख रहे तो आप इस तरह से जांपिंग करें उंगली के भारो समय ठीक है यह गुटली उपार की ओर राखे और उंगली नीचे तो इस तरह से आप पूरी से दिरिजबा जांपिंग करें फिर आप पुलाप को तयोरे करें तो कि अगर अगर तो आपका है इंकरी सांपने में बहुत ही कम समय में आपका हैट इतना बढ़े गई आप सब्सक्राइब करने में बहुत ही मुसिबत करना करना पड़ेगा कि उसके बाद हम करेंगे अर्मी पुलाप इस तरह से पकार के अपने बाइसेफ को बाना सकते हैं है और चेस नहीं है किसी का तो चेस भी बन जाएगे ठीक है तो इस तरह से पुलाप के समने आगे है इस तारह से पाकड़े है एसे होल्ड तो मैंने सोट मादम से आपको समझा दिया दो तीन बार करके तो आप इसे दोस बार करके दो रेफ्स करें पुड़ी बाद ठीक है तो आपका हाइट इंक्रीज हो जाएगी उसके बाद आपको इस उंगली के फरसमें इस तरह से अब जाम्पिंग करें अब अगर जांपिंग करते तो आपका हाइट इंक्रीज हो जाएगी नेक्स बीट बाद चाहते हैं झाल बाद भी लो जाएगी नेक्स तरेघाल इंक्रीज हो जाएगी उन्भे कि काल भी शाएगी।